इसमें कोई नया नया न्यूज़ क्या है? अरुणाचल में हमारा संगठन मजबूत है और अरुणाचल में हम लोगों ने कैंडिडेट दिया जो हमारा स्टेट प्रेसिडेंट है वहाँ।
होने लगी थी।
अब ये तो आप तय करिएगा, हम, हमको मालूम है ना कि हमको वहाँ क्या करना है।
अभी बातचीत।
नमस्कार, News4Nation देख रहे हैं और मैं हूं आपके साथ रंजन सिंह। बता दें आपको कि जनता दल यूनाइटेड ने अरुणाचल प्रदेश में एक लोकसभा में एक कैंडिडेट उतार दिया है, जिसके बाद इंडिया अलायंस की तरफ से प्रतिक्रिया आने शुरू हो गए हैं। जिसके बाद इस पर आज पूर्व राष्ट्रीय अध्यक्ष ललन सिंह का बयान सामने आया है। ललन सिंह ने कहा है कि अरुणाचल में हमारा संगठन जो है वो मजबूत है और इस वजह से हमने जो है वहां पर कैंडिडेट उतारा है। साथ ही साथ इंडिया अलायंस के द्वारा जो चर्चा चल रहा है नीतीश कुमार के बारे में, उसको लेकर भी जदयू अध्यक्ष ललन सिंह का बयान सामने आया है। ललन सिंह ने सीधे तौर पर कहा है कि इंडिया अलायंस में जो है वो आप लोग कयास लगाते रहिए और इंडिया अलायंस जो है वो मजबूत है। अरुणाचल प्रदेश में कैंडिडेट दिया है। आगे उन्होंने कहा कि हमें पता है कि हमें क्या करना है। यह बात साफ तौर पर ललन सिंह, जो कि मुंगेर से सांसद है और भारतीय जनता दल यू के पूर्व राष्ट्रीय अध्यक्ष हैं, उन्होंने यह बयान दिया है आज patna एयरपोर्ट पर। यह बयान हम आपको सुनवाएंगे कि किस तरीके से ललन सिंह ने अपनी तमाम बातों को कहा है और जो लगातार सीटों का बंटवारा जो है अभी तक हुआ नहीं है और चर्चा चल रही है कि नीतीश कुमार और लालू प्रसाद यादव ही जो है सीटों का बंटवारा करेंगे। हालांकि इसमें कई तरीके के कयास लगाए जा रहे हैं। अभी कहा जा रहा है कि नीतीश कुमार और लालू प्रसाद यादव में सब कुछ ठीक ठाक नहीं है। लालू प्रसाद यादव नीतीश कुमार जो है वो अलग हो सकते हैं, भारतीय जनता पार्टी में जा सकते हैं। इस तरह की चर्चा सियासत में जो है वो चल रही है। हालांकि होगा क्या, क्योंकि जिस तरीके के कयास लगाए जा रहे हैं, सिर्फ कयास के बुना पर जो है इस बात को नहीं कहा जा सकता है कि इंडिया अलायंस टूटेगी। लेकिन फिलहाल जो खबर निकलकर सामने आई, जिस तरीके से नीतीश कुमार ने कहा जाए कि अब पार्टी के राष्ट्रीय अध्यक्ष नीतीश कुमार हैं और संभवतः नीतीश कुमार ने ही कैंडिडेट का नाम घोषित किया और अरुणाचल प्रदेश में लोकसभा के एक सीट पर अपने कैंडिडेट का नाम जो है नीतीश कुमार ने घोषित कर दिया है। साथ ही साथ बिहार की अगर बात की जाए तो जो सुनील कुमार पिंटू, जो कि भारतीय जनता पार्टी में पहले थे, फिर जेडीयू में शामिल हुए, उसके बाद वहां से चुनाव लड़े, लेकिन अब उनके जगह पर जो है फिलहाल अभी सभापति जो है देवेश चंद्र ठाकुर, उनका नाम नीतीश कुमार ने राष्ट्रीय परिषद की बैठक में घोषित कर दिया। हालांकि इस बात को लेकर जनता दल यू में ही अंतर कला हो गया। कई नेता कई तरीके का बयान देने लगे, यह भी कहने लगे कि जो है ये बात गलत कह रहे हैं, नीतीश कुमार ने ऐसी बात नहीं कही है। लेकिन खैर जो बातें होगी वो सीट बंटवारा जब होगा तब तय होगा। लेकिन फिलहाल अरुणाचल प्रदेश के मामले पर जो इंडिया अलायंस की तरफ से बयानबाजी शुरू हुई, उसको लेकर पूर्व राष्ट्रीय अध्यक्ष ललन सिंह का बयान इस पर सामने आया है। क्या कुछ कहा ललन सिंह ने, सुनवाते हैं आप।
इसमें कोई नया नया न्यूज़ क्या है?
अरुणाचल में हमारा संगठन मजबूत है और अरुणाचल में हम लोगों ने कैंडिडेट दिया, जो हमारा स्टेट प्रेसिडेंट है वहाँ रूही जी, उनको कैंडिडेट बनाए हैं।
लेकिन कहा जा रहा है कि इंडी गठबंधन में जब सब कुछ बातें होने लगी थी, अभी बातचीत।
अब ये तो आप तय करिएगा, हम, हमको मालूम है ना कि हमको वहाँ क्या करना है।